नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी सुकमा द्वारा अतिथि व्याख्याता के पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, कलेक्टर महोदय जिला सुकमा के निर्देश के आधार पर सुकमा जिला में संचालित शासकीय हाई स्कूल, हायर सेकेंडरी स्कूलों में अंग्रेजी, गणित, जीव विज्ञान, भौतिकी, रसायन के व्याख्याता के कुल उनसठ रिक्त पदों पर जिला खनिज न्यास निधि मद से स्थानीय अतिथि शिक्षक के रूप में स्थानीय शिक्षित बेरोजगारों को रोजगार प्रदान करने के लिए शैक्षणिक अध्यापन व्यवस्था में सुधार लाने हेतु इच्छुक एवं योग्य उम्मीदवारों से निर्धारित प्रारूप में आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। आवेदक द्वारा पूर्ण रूप से भरा हुआ आप अपना आवेदन पत्र स्वयं उपस्थित होकर संबंधित प्राचार्य शासकीय high school, higher secondary school जिला सुकमा को दिनांक अठारह दस दो हज़ार चौबीस से चौबीस दस दो हज़ार चौबीस संध्या पाँच बजे तक जमा किया जाएगा। विलंब से प्राप्त होने वाले आवेदन पत्र पर विचार नहीं किया जाएगा। विज्ञापित पदों का विषयवार, विद्यालयवार इस प्रकार से देख सकते हैं। ऊपर में देख सकते हैं, ये जो फर्स्ट में पोस्ट दिख रहा है अंग्रेजी के लिए है, सेकंड कॉलम गणित के लिए और तीसरा कॉलम विज्ञान के लिए है। तो देख सकते हैं सुकमा जिले में उन में स्कूल का नाम जैसे कि आप देख सकते हैं, Murtonda high school, Ramaram high school, Gadiraj. तो इस प्रकार से आप स्कूल का नाम देख सकते हैं। इन सभी स्कूल में इसमें देखिए सुकमा विकासखंड, सुकमा, कोंटा, छिंदगढ़ कुल आप देख सकते हैं यहाँ। उसके बाद स्कूल का नाम हायर सेकेंडरी स्कूलों में व्याख्याता के विषयवार स्वीकृत पद, तो हायर सेकेंडरी ये जो है हाई स्कूल के लिए है। तो हाई स्कूल में आप देख सकते हैं इंग्लिश के लिए छः, गणित के लिए पंद्रह, विज्ञान के लिए दस, तो कुल इकतीस पद हो गए। उसके बाद नेक्स्ट देख सकते हैं हायर सेकेंडरी स्कूलों में व्याख्याता के विषयवार स्वीकृत पोस्ट अंग्रेजी, गणित, जीव विज्ञान, भौतिकी, रसायन। तो इसके लिए आप देख सकते हैं इन सभी विद्यालय में पोस्ट पहले अंग्रेजी, फिर गणित, जीव विज्ञान, भौतिकी, रसायन के लिए पोस्ट है। तो इस प्रकार से कुल अट्ठाईस पोस्ट यहाँ है। तो कुल मिलाकर के कितने पोस्ट गए, उनसठ पदों के लिए यहाँ विज्ञापन जारी किया गया है। तो जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वे जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। देखिए, स्थानीय अतिथि शिक्षक की शैक्षणिक योग्यता, स्थानीय अतिथि शिक्षक व्यवस्था या शैक्षणिक अध्यापन व्यवस्था संबंधित शाला प्रबंधन एवं विकास समिति द्वारा की जाएगी। संस्था में पद रिक्त की स्थिति में सुकमा जिले के स्थानीय निवासी को प्राथमिकता दिया जाएगा। योग्य अभ्यर्थी को स्थानीय अतिथि शिक्षक हेतु पद रिक्त वाले विषय में संबंधित संस्था में चयन हेतु स्वयं उपस्थित होकर आवेदन प्रस्तुत करना होगा। तो इसमें केवल जिला के कैंडिडेट का चयन होगा, अदर जिला के कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि स्थानीय जिला बोला गया है। शैक्षणिक योग्यता हाई स्कूल हायर सेकेंडरी के लिए आवेदन का प्रारूप आगे दिखेगा, मानदेय क्या रहेगा पूरी जानकारी आपको मिलेगा। शैक्षणिक योग्यता high school higher secondary school में अध्यापन है तो स्थानीय अतिथि शिक्षक के लिए संबंधित विषय में स्नातकोत्तर उपाधि होना अनिवार्य है, ठीक है, और बीएड को प्राथमिकता होगी। यदि बीएड वाले कैंडिडेट नहीं मिलते हैं तो स्नातकोत्तर वाले कैंडिडेट को भी मौका मिलेगा। स्थानीय अतिथि शिक्षक की वरीयता क्रम इस प्रकार से आप देख सकते हैं।
उसके बाद आगे देख सकते हैं मानदेय क्या रहेगा, तो स्थानीय अतिथि शिक्षक हेतु मानदेय बारह हज़ार रुपये मासिक होगा। इसका भुगतान शाला या प्रबंध एवं विकास समिति के द्वारा प्रमाणीकरण पश्चात संबंधित प्राचार्य द्वारा किया जाएगा। संस्था प्रमुख द्वारा एक पंजी पृथक से संधारित की जाएगी। मानदेय का भुगतान उक्त प्रमाणित पंजी के वेतन पत्रक के आधार पर ही होगा। निर्धारित कार्य दिवस में अध्यापन नहीं करने पर अनुपातिक रूप से मानदेय की कटौती की जाए। शिक्षण अवधि माह नवंबर 2024 से लेकर के मार्च 2025 तक ही होगी। अन्य शर्तें इस प्रकार से देख सकते हैं, इसमें और विभिन्न शर्तें दी गई है जिसको आप स्वयं एक बार फॉर्म फिलअप करने से अवलोकन कर लेंगे। आवेदन पत्र का प्रारूप स्थानीय अतिथि शिक्षक पद है, तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं। इस फॉर्म को फिलअप करके आपको संबंधित जिस स्कूल में आपके अपने आप अपने नज़दीकी स्कूल में जाएं और वहां जो है प्राचार्य से मिल करके फॉर्म जमा कर देंगे। उसके बाद आपको जो है आगे की प्रोसेस वहां से जानकारी आपको मिल जाएगा। तो यही अपडेट आप लोगों तक शेयर करना था। मिलते फिर से एक वीडियो के साथ। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।